अच्छा सुनो, वो सब्सक्राइब के साथ ना बेल बटन भी दबा देना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो तुम्हारे फ़ोन की घंटी बज जाए।
हेलो एवरीवन, तो चलिए इस लेक्चर से हम स्टार्ट करने वाले हैं word problems और पहला लेक्चर है cost ऑफ प्रोडक्ट्स निकालने के लिए, ठीक है। और ये बहुत ही आसान है, इसमें हम जनरली cost या प्राइस के बारे में, पैसों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इस पे टफ क्वेश्चंस नहीं बनते हैं, सारे क्वेश्चन आसान होते हैं। बस इसमें बस ध्यान ये रखना है कि कौन सी गलती नहीं करनी है, और मैं जो बोल रहा हूं उसको एक एक लाइन ध्यान से सुनना है, अपने आप आप गलती छोड़ देंगे। Two tables and three chairs together cost rupees two thousand and whereas three tables and two chairs cost rupees twenty five hundred. तो इसमें बच्चे जो जनरली मिस्टेक करते हैं वो ये कि let tables be x and chairs be y. Tables be x मतलब टेबल एक्स कैसे हो गया, चेयर वाई कैसे हो गया, मतलब इस तरीके से एज्यूम कर लेते हैं और शुरू हो जाते हैं। सही तरीके से आंसर लिखिए और क्या स्टेटमेंट को अपने क्लैरिफाई करके लिखिए। Let the cost of one table, table भी एक्स नहीं, cost of one table be x and cost of one chair be y. एक टेबल की cost पांच रुपए, तीन टेबल की cost पंद्रह रुपए, fifteen rupees, five into three, ten table की cost five into ten, fifty rupees. उसी तरीके से एक टेबल की cost एक्स रुपीज, तो टू टेबल की cost टू एक्स, एक चेयर की cost y rupees, three chair की cost three three Y, दोनों मिला के टू थाउजेंड। तीन टेबल की cost, एक टेबल की cost एक्स, तो तीन टेबल की cost थ्री एक्स, एक चेयर की cost वाई, दो चेयर की cost टू वाई, और दोनों मिला के ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। आपसे मैंने कहा था पहले भी कि जब ऐसे कोएफिशिएंट एक्सचेंज हो जाए अदर अदर वेरिएबल के साथ, तो एक बार ऐड कर लीजिए और एक बार सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, काम आसान हो गया। तो इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं और इसको टू मान लेते हैं, ठीक। सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, एडिंग पहले वन एंड टू कर लीजिए, वन एंड टू, तो क्या हो गया ये two x plus three x, five y, five x, five y equal to forty five hundred. तो x plus y equal to, पूरे इक्वेशन को फाइव से डिवाइड कर दो क्योंकि हो रहा है नाइन हंड्रेड। ये हमारा ए इक्वेशन हो गया। उसके बाद इस इक्वेशन को इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, Subtracting equation 2 from 1, क्या हो जाएगा? Two x minus three x minus x, three y minus two y plus y, two thousand minus twenty five hundred minus five hundred, क्योंकि मैंने 2 को 1 से माइनस किया है। अब ये इक्वेशन हो गया मेरे पास b, इन दोनों को एलिमिनेशन से सॉल्व कर लीजिए, get the value of y, क्योंकि x तो मैं कैंसिल कर दूंगा, x plus y equal to nine hundred minus x plus y equal to minus five hundred, ये कैंसिल हो गया, two y equal to four hundred, y equal to two hundred, x मेरा 200 तो y मेरा कितना 700 रुपीज, क्योंकि हमने इसे cost बोला था तो रुपए में तो होगा। उसके बाद let the cost of one table be x, और हाँ हमसे बोला गया find the total cost of one table and 5 chairs, एक टेबल और 5 चेयर, मतलब टोटल cost क्वेश्चन जो यहां छोड़ के जाएगा उसके एक नंबर माइनस हो जाएंगे, ठीक है। ब-, कई बच्चे खुश हो जाते हैं हमारा तो आंसर आ गया जी। जी नहीं, टोटल cost जब तक नहीं निकालोगे, जो पूछा गया फाइनल आंसर, तब तक आंसर आपका नहीं आया। टोटल cost क्या होगा? Find the one table and 5 chair, table की cost x, 5 चेयर यानी 5y, x is 700, 5 into 200, 1700 rupees. आया समझ? आ ही गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, देखिए A and B each have certain number of oranges, दोनों के पास कुछ कुछ ऑरेंजेस हैं। उसके बाद A says to B, A B से कहता है if you give me 10 of your oranges I will have twice the number of oranges left with you. मतलब मान लेते हैं हम, चलिए थोड़ी देर के लिए एक बनाते हैं पूरा मैप फ्लो चार्ट, अभी सॉल्व हो जाएगा। ए एक बंदे हैं और दो बी एक बंदा है, ये दोनों एकदम वेले बैठे हुए हैं, दोनों के पास कोई काम नहीं है, और कुछ ऑरेंजेस इसके पास हैं, कुछ ऑरेंजेस इसके पास हैं। इसके पास कितना है पता है किसी को? मुझे भी नहीं पता। एक्स है और इसके पास वाई है, ये मैम ने एज्यूम किया है। अब ये कह क्या रहे हैं? A says to B, A B से कहता है क्या, if you give me 10 of your oranges, अगर ये इसको अपने 10 ऑरेंजेस दे दे, मतलब क्या, Y है, y माइनस टेन हो जाए और ये x प्लस टेन हो जाए, क्योंकि ये इसको देगा तो दस कम होंगे इसमें से, और वो किधर ऐड होंगे इसमें, तो x था दस लिया तो x प्लस टेन हो गया, तो I will have twice the number of oranges left with you. मतलब मेरे पास जो टोटल नंबर ऑफ ऑरेंजेस होंगे वो तुम्हारे नंबर के दो गुने हो जाएँगे। ओके, कर लिया भाई हमने पता, मतलब ये, ये कहना चाह रहे हैं, है ना। तो क्या हो जाएगा ये x minus two y, two y ये है ना, इधर आ गया, और ये माइनस ट्वेंटी प्लस टेन। अब बच्चों को समझ नहीं आया सर ये क्या कर दिया आपने, तो आप खुद कर लो, ये कोई बड़ी चीज तो है नहीं, मल्टीप्लाई करके इधर उधर ही तो किया है मैंने, ठीक। जिसको समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है। माइनस ट्वेंटी और ये, अच्छा चलिए कर ही देते हैं, ठीक है। X plus ten equal to two y minus twenty, okay. अब क्या हो जाएगा, x minus two y equal to minus twenty minus ten, x minus two y equal to minus thirty. Clear है। अब देखिए अगला क्या कह रहा है, बी सेज, तो बी भी कम नहीं था, बी ने बोला कि if you give me ten of your oranges, मेरी छोड़ अपनी देख कि अगर तू मुझे टेन ऑरेंजेस दे देता है, मतलब अब x प्लस टेन नहीं, अगर अब तुम दस मुझे दे दोगे तो इसके पास दस ज्यादा हो गए सबसे पहले, क्योंकि दस इसने दे दिए या देगा, तो I will have same number of oranges left with you. तो मेरे पास कितने होंगे पता है, जितने तुम्हारे पास हैं। ओके, मतलब x माइनस टेन जितना है उतना y प्लस टेन हो जाएगा। ओहो, तो ये है, x इधर ले आइए, y सॉरी, ये तो इक्वेशन बन गए दो। और अब हम पता कर लेंगे इन दोनों वेलों के पास कितने ऑरेंजेस हैं। ये a हो गया और ये b हो गया, तो पता कर लो x minus two y equal to minus thirty और x minus y equal to twenty. यहां लिख लूं x minus two y equal to minus thirty and x minus y equal to twenty. ये सेम है लेकिन सेम साइन है तो सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, माइनस प्लस माइनस क्या हो गया, ये हो गया minus fifty, minus two y plus y ये cancel, minus two y plus y minus y, तो y इक्वल टू हो गया फिफ्टी, ठीक। और x क्या हो गया, अगर y फिफ्टी तो x फिफ्टी इधर चला गया तो x हो गया सेवेंटी।
तो इनके पास हैं 70 ऑरेंजेस और इनके पास हैं 50 ऑरेंजेस। बस बात खत्म। तो इस लेक्चर में यही दो क्वेश्चन थे, बेहद आसान। ये थोड़ा सा यहाँ पे डिकोड करना मुश्किल होता है बच्चों के लिए, बट अगर इतना कर लिया तो इक्वेशन बनाने के बाद तो कुछ भी टफ नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट लेक्चर में नए कॉन्सेप्ट के साथ, नए टॉपिक के साथ वर्ड प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, thank you.